दोस्तों good morning, welcome to the channel Banking Bandhu. बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Banking Bandhu पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Personal Loan की वीडियो। हम डिस्कस करेंगे कि सारे सरकारी बैंक जितने भी हैं, जितने इंपॉर्टेंट सरकारी बैंक हैं, उनमें Personal Loan आपको किस Rate Of Interest पे मिलेगा, जिससे कि आप कंपेयर कर सकेंगे कि कौन सा बैंक आपको ज्यादा अच्छा Rate Of Interest offer कर रहा है। हमने इस वीडियो में कवर किया है जून 2021 यानी latest Rate Of Interest personal loan के केस में सरकारी बैंकों में। तो डिस्कस करते हैं कि क्या Rate Of Interest चल रहे हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी अच्छी वीडियोस आपसे मिस ना हो। हम अपने चैनल पर रोज कवर करते हैं एक ऐसी वीडियो जो कि आपको आर्थिक फायदा देती है। आर्थिक का मतलब है फाइनेंशियल डिसीजन लेने में मदद करती है, बैंकिंग से रिलेटेड, इन्वेस्टमेंट, इंश्योरेंस, ऐसे सारे टॉपिक्स जो कि आपको आपका फाइनेंशियल डिसीजन लेने में मदद करे। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों Personal Loan का पहले आप मतलब समझ लीजिए, Personal Loan होता क्या है। Personal Loan आपको बैंक किसी भी काम के लिए दे देता है। आपसे ये नहीं पूछा जाता कि आपको इस पैसे का क्या करना है, बस आपसे एक अंडरटेकिंग ली जाएगी जिसमें ये लिखा होगा कि आप इस पैसे को किसी गलत काम में यूज नहीं करेंगे। गलत काम से मतलब है कोई इलीगल काम, जैसे ड्रग्स से रिलेटेड, बेटिंग से रिलेटेड, सट्टा लगाना, ये सब काम आप नहीं करेंगे। उसके अलावा आपके कोई भी पर्सनल काम हो सकते हैं। पर्सनल काम जैसे बच्चे की शादी करना, पढ़ाई के लिए, कोई मेडिकल इमरजेंसी है आपको, उन सब के लिए आप Personal Loan ले सकते हैं। Personal Loan आपको इस चीज के लिए भी मिल सकता है कि आपका कोई बड़ा लोन चल रहा है, उसको चुकाने के लिए आपने बैंक से एक अलग से Personal Loan ले लिया है। तो आइए डिस्कस करते हैं Rate Of Interest personal loan के। सबसे पहले बात करते हैं State Bank of India. State Bank of India Bharat का सबसे बड़ा सरकारी बैंक है। Rate Of Interest personal loan का 9.60 है, 9.60 से दोस्तों स्टार्टिंग है। यहां हम स्टार्टिंग इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो Rate Of Interest है वो काफी सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जिसमें से पहला इंपॉर्टेंट या आप कह सकते हैं सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपका क्रेडिट स्कोर, सिबिल स्कोर। आपकी क्रेडिट हिस्ट्री कितनी स्ट्रांग है, कितनी हेल्दी है, उस चीज पे डिपेंड करेगा कि आपको कितना अच्छा Rate Of Interest मिलेगा। जितना ज्यादा आपका क्रेडिट स्कोर, सिबिल स्कोर होगा, उतना ही Rate Of Interest आपके लिए कम होगा। तो कोशिश कीजिए आपका पास्ट का जो भी क्रेडिट स्कोर है या सिबिल स्कोर है वो बहुत अच्छा हो, जिससे अच्छा Rate Of Interest आपको ऑफर है।
एसबीआई में स्टार्टिंग नौ साठ से है। डिपेंड करेगा आप कितने टाइम के लिए लोन ले रहे हैं और कितना अमाउंट ऑफ लोन ले रहे हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया दोस्तों एक और Personal Loan की फैसिलिटी देता है जिसे पीएपीएल कहते हैं, प्री अप्रूव्ड Personal Loan। ये प्री अप्रूव्ड Personal Loan जो है वो कुछ कस्टमर्स के लिए ही ऑफर किया जाता है जो कि अच्छे कस्टमर्स हैं। तो अगर आपको ऑफर चाहिए तो आप बैंक में जाके पता कर सकते हैं कि क्या आप एलिजिबल हैं या नहीं। इस पीएपीएल यानी प्री अप्रूव्ड Personal Loan की खास बात यह है कि इसमें डॉक्यूमेंटेशन कोई भी नहीं है, आपको एक भी कागज नहीं देना, ना अपना केवाईसी देना है, ना आपने अपनी सैलरी स्लिप देनी है, कोई प्रूफ कुछ आईटीआर वगैरह कुछ नहीं देना। सिर्फ योनो ऐप जो है उसके थ्रू आप दो क्लिक्स करेंगे, दो क्लिक्स में पैसा आपके सेविंग अकाउंट में होगा। तो स्टेट बैंक में अपनी एलिजिबिलिटी जाके जरूर पता कीजिए। अगर नॉर्मल Personal Loan चाहिए तो वो नौ साठ से स्टार्टिंग है। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हम यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के केस में। आपको पता होगा कि अब आंध्रा बैंक और कॉर्पोरेशन बैंक भी यूनियन बैंक में मर्ज हो चुके हैं। तो आंध्रा और कॉर्पोरेशन बैंक के जो भी कस्टमर्स हैं वो अब इसी रेट को फॉलो करेंगे। 8.90, आठ नब्बे से तेरह परसेंट। दोस्तों Personal Loan जो होता है उसका Rate Of Interest बाकी लोन्स के कंपैरिजन में थोड़ा सा ज्यादा होता है, क्योंकि बैंक इसमें आपसे रीजन नहीं पूछता कि आपको किस काम के लिए पैसा चाहिए। आपको जब जरूरत है आप अप्लाई कर सकते हैं Personal Loan के लिए। तो यूनियन बैंक में जो Rate Of Interest है वो है आठ नब्बे से तेरह परसेंट के बीच में। जैसे कि हमने आपको बताया काफी सारे फैक्टर्स होते हैं जिस पे डिपेंड करता है आपका rate of interest. Bank of Baroda, bank of Baroda में 9.75% से स्टार्टिंग है, 9.75 उसके लिए जिसका सिबिल स्कोर काफी अच्छा है, काफी अच्छे से हम कहेंगे 750 प्लस अगर आपका सिबिल स्कोर है। दोस्तों सिबिल स्कोर 900 में से देखा जाता है, अगर 750 प्लस है आपका स्कोर तो यानी काफी अच्छा है। बैंक आपको सबसे मिनिमम जो Rate Of Interest होगा उस पे Personal Loan ऑफर करेगी, उस पे लोन सैंक्शन कर देगी। इंडियन बैंक, दोस्तों इंडियन बैंक जो आपको Personal Loan देता है उसकी दो तीन कैटेगरी है। कैटेगरी इस तरह से है कि अगर आप सरकारी एम्प्लॉय हैं तो आपके लिए Rate Of Interest अलग है। महिलाओं को काफी फायदा देता है इंडियन बैंक, महिलाओं के लिए point one zero, point one five percent का फायदा जरूर होता है। अगर आपका हाउसिंग लोन ऑलरेडी चल रहा है इंडियन बैंक में तो आपके लिए थोड़ा सा Rate Of Interest कम है। आप वीडियो में देख सकते हैं जो पहला ऑप्शन है ये, ये सरकारी एम्प्लॉयज के लिए है या उन एम्प्लॉयज के लिए जो किसी रेप्यूटेड, अ, रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन में, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, उनके लिए 9.05 महिलाओं के लिए और 9.20 अन्य लोगों के लिए। Check off facility, check off facility जब आपका एम्प्लॉयर यानी जहां पे आप काम करते हैं वो आपकी गारंटी ले, उसे चेक ऑफ फैसिलिटी कहते हैं, तो Rate Of Interest कम है। जब वो आपकी जिम्मेदारी नहीं ले यानी उसे मतलब नहीं है आपने कौन सा क्या लोन लिया है, तो Rate Of Interest थोड़ा सा बढ़ जाता है। नौ पैंसठ महिलाओं के लिए, नौ अस्सी बाकी लोगों के लिए।
अगर आपका ऑलरेडी होम लोन चल रहा है इंडियन बैंक से तो 9.05 और 9.20 बाकियों के लिए, 9.05 महिलाओं के लिए। तो दोस्तों इंडियन बैंक में अगर आपने अप्लाई करना है तो कोशिश कीजिए महिलाओं के नाम से अप्लाई करें ताकि Rate Of Interest आपको कम मिले। कैनरा बैंक, कैनरा बैंक में जो Rate Of Interest है, अगर आप टीचर हैं तो टीचर्स के लिए एक ऑफर है 10.90 फ्लैट Rate Of Interest है, सिबिल स्कोर पे डिपेंड नहीं करेगा ये, डायरेक्ट 10.90 टीचर्स को मिल जाएगा और बाकी लोगों के लिए 10.90 से स्टार्टिंग है। तो अगर आप टीचर हैं तो डायरेक्ट 10.90% मिल जाएगा, अन्यथा इससे ऊपर मिलेगा आपको। स्कोर अच्छा है अगर क्रेडिट स्कोर तो 10.90 पे भी आपको लोन मिल सकता है personal loan. Punjab National Bank, Punjab National Bank में जो प्राइड कस्टमर है, प्राइड कस्टमर यहां पे बोला गया है जो डिफेंस पर्सोनेल है, जो अच्छे कस्टमर है, डिफेंस, आर्मी, ये कस्टमर्स को प्राइड कस्टमर बोलता है पंजाब नेशनल बैंक। उनके लिए जो Rate Of Interest है वो सिबिल पे डिपेंड नहीं करेगा, डायरेक्ट 8.95% और बाकियों के लिए सिबिल बेस्ड होगा वो। Bank of India, bank of India में Personal Loan का जो प्रोडक्ट है उसे वो लोग कहते हैं स्टार Personal Loan. तो जो स्टार Personal Loan है उसकी जो शुरुआत है 10.35 से 12.35, 10.35 टू 12.35%। और आजकल एक नया प्रोडक्ट चल रहा है दोस्तों हर बैंक में, कोविड नाइनटीन के नाम पे आपको Personal Loan मिल रहा है जो कि काफी अच्छे Rate Of Interest पे मिल रहा है। बैंक ऑफ इंडिया में सिर्फ छह पिचासी, six point eight five percent पे आपको मिल जाएगा। बाकी बैंक्स में भी कोविड नाइनटीन Personal Loan का, अ, जो प्रोडक्ट है वो अवेलेबल है आपके लिए। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। अपने बाकी दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर कीजिए, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी अच्छी वीडियोस आपसे मिस ना हो। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।